अगर आप car loan लेने जा रहे हो तो बहुत सारे क्वेश्चंस आपके दिमाग में रहेंगे। वैसे कार आने वाली है, खुशी रहेगी, लेकिन car loan के लिए बहुत सारे क्वेश्चंस रहते हैं कि भाई इंटरेस्ट रेट कितना होगा, floating rate पर लूँ या fixed rate पर लूँ। ये बहुत बड़ी डिबेट है कि फ्लोटिंग पे लूँ या fixed पर लूँ, जो जिसको हम आगे समझेंगे। फिर क्वेश्चन आता है EMI कितनी होगी, EMI कैलकुलेटर कहाँ से निकलेगा, कैसे पता चलेगा कितनी EMI बनने वाली है, foreclose करा दूंगा तो क्या होगा, foreclose pre-payment क्या फ़र्क है, सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर आपको मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि fixed rate या floating rate क्या होते हैं। दोस्तों मेनली आपके पास दो ऑप्शन रहते हैं, या तो आप floating rate पर ले लो या तो फिर आप fixed rate पर लोन ले सकते हो। fixed rate नाम से स्पष्ट है कि आपको आज बता दिया कि कंपनी, जैसे आज 2023 में अगर SBI 8.6% चार्ज करता है अपने car loan के ऊपर, तो आप अगर पाँच साल के लिए ले रहे हो, वो टेन्योर पे भी डिपेंड करता है, तीन साल के लिए कम कम परसेंट लेते हैं, पाँच साल के लिए ज़्यादा परसेंट लिया जाता है, सेवन सात साल के लिए और ज़्यादा परसेंटेज लिया जाता है। मान लीजिए एक बैंक 8.6 8.5% पर आपको car loan देता है, तो ये fixed अगर आप ले रहे हो तो ये आपके पूरे टेन्योर, मतलब तीन साल, पाँच साल या सात साल जब तक के लिए आपने गाड़ी का लोन लिया है उतने साल के लिए यही इंटरेस्ट रेट फिक्स रहेगा। अब अगर बैंक का इंटरेस्ट रेट कल परसों में कम ज़्यादा भी होता है, कभी नौ परसेंट हो जाता है तो कभी सात परसेंट हो जाता है, आपको 8.5% ही भरना होगा। अब फ्लोटिंग वहीं पर अगर हम देखें तो अगर बैंक का आज 8.5% है लेकिन छः महीने बाद वो 9% होता है, आपने floating interest rate पर ले लिया, आपको 8.5 पर अभी मिल गया, छः महीने के बाद 9% कर दिया बैंक ने तो आपको 9% देना होगा। एक साल के बाद 7% कर दिया बैंक ने तो आपको 7% देना होगा। तो दोनों के अपने फायदे नुकसान हैं। आपको समझना होगा कि अभी मार्केट कंडीशन क्या है। अगर अभी जो interest rates हैं वो अपने टॉप लेवल पर हैं, एकदम पीक पर हैं, उस समय अगर आप फ्लोटिंग लेते हो तो आप फायदे में रहोगे, क्योंकि आगे चल आगे आने वाले समय में ये कम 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 ही होता जाएगा। लेकिन अगर अभी एकदम लोवेस्ट लेवल पर है, पाँच छः साढ़े छः सात परसेंट पर चल रहा है, उस समय आप car loan ले लेते हो fixed rate पर, तो आगे चल के नौ परसेंट भी हो तो आपको फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन फ्लोटिंग लेते हो तो नुकसान हो जाएगा। तो ये आपको मार्केट कंडीशन देख करके उस समय लेना होगा। बट हाँ, एक चीज़ बता दूं, अभी अगर आप car loan लेने जाओगे ना तो फ्लोटिंग और fixed दोनों में आपको अंतर देखने मिलेगा। fixed हमेशा फ्लोटिंग के मुकाबले ज़्यादा परसेंटेज दिखाएगा, मतलब फ्लोटिंग अगर एट परसेंट पे है तो fixed आपको एट पॉइंट फाइव परसेंट पे दिखाई देगा। तो आपको बहुत ज़्यादा जिज्ञासा होगी कि मैं फ्लोटिंग ले लेता हूँ, बट ऐसा कहा जाता है कि जब आप बहुत लंबे समय के लिए, लगभग बीस साल के लिए लोन ले रहे हो तो floating interest rate लेना चाहिए। छोटे समय के लिए आप fixed interest rate के साथ ही जा सकते हैं। वैसे ही इंटरेस्ट रेट जो होते हैं ना, ये लगभग साढ़े सात से लेकर के ग्यारह परसेंट के बीच में वेरी कर रहे होते हैं ज़्यादातर। जैसे अभी के समय में देख लें तो एस बी आई आपको एट पॉइंट सिक्स परसेंट का इंटरेस्ट रेट जो है ऑफर करता है, P N B eight point six offer करता है, मिनिमम कह रहा हूँ, है ना। H D F C eight point seven five percent offer करता है। और ये यहाँ से शुरू होता है, डिपेंड करता है आप क्या करते हैं। अगर आ, आपके इनकम सोर्स पर डिपेंड करता है कि आपको कितना इंटरेस्ट रेट मिलेगा।
अगर आप सरकारी एम्प्लॉय है तो थोड़ा बहुत वहाँ पर कम हो जाता है, अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड है तो वो उसका एक अलग परसेंटेज होगा। तो वो आपको कार जब लेने जाओगे, जब अपनी इनकम सोर्स वगैरह दिखाओगे, तब पता चलता है कि भाई कितना लगेगा, ऑलमोस्ट इतना है। अब बात आती है car loan लेने जाओगे तो क्या documents required हैं। तो मेनली तीन चीज़ें लगती है, ID address proof, income proof और बैंक स्टेटमेंट। अब आईडी या एड्रेस प्रूफ में आप क्या दे सकते हो? आईडी में आप अपनी ड्राइविंग लाइसेंस दे सकते हो, अपना आधार दे सकते हो, पैन दे सकते हो, एड्रेस में आप इलेक्ट्रिसिटी बिल दे सकते हो। वैसे पैन और आधार दे दिया है तो उसमें भी एड्रेस प्रूफ आपका हो जाता है। वोटर आईडी आप दे सकते हो। अगर बात करें इनकम प्रूफ की, तो जो लोग एम्प्लॉय जो सैलरीड है वो अपनी सैलरी स्लिप दे सकते हैं पिछले छः महीने की, दिख जाता भाई कितनी सैलरी आपकी है, है ना। आप ये दे सकते हो, एक साल की मांगी तो एक साल की आप दे सकते हो। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो तो आपको अपना जो है बैलेंस शीट देना होता है, दो साल का आईटीआर आपको देना होता है और आपको दो साल का पीएनएल दिखाना होता है। तब आप बैंक आपके ऊपर भरोसा कर पाता है कि हाँ ये बंदा जो है कैपेबल है, इतना जो अमाउंट मैं इसको दे रहा हूँ अगले चार पाँच साल में पटा देगा। ये आपको देना होगा। और बैंक स्टेटमेंट आपको देनी होगी, जितना बैंक आपसे मांगता है, छः महीने एक साल की जो मांगता है वो आपको देनी होगी कि हाँ इनकम रेगुलर है या नहीं, कंटिन्यूस है या नहीं, वो बैंक को जानना होता है। अब बात आती है कि EMI कैसे कैलकुलेट करूंगा। बहुत ही खतरनाक वाला कैलकुलेशन है, क्योंकि जो फर्स्ट अमाउंट फर्स्ट EMI होती है उसमें बहुत सारा अमाउंट इंटरेस्ट का होता है और बहुत छोटा सा अमाउंट आपका जो है मूलधन का होता है। और जब लास्ट EMI आती है वहाँ पर इंटरेस्ट बहुत कम और मूलधन बहुत ज़्यादा जाता है, वो एक अलग कैलकुलेशन है। तो आप सिंपल वे में कर सकते हो। सिंपली जिस बैंक से आपने लोन लिया है उसका नाम लिखना, जैसे एचडीएफसी से लिया, एक्सिस से लिया, मान के चले एक्सिस से ले लिया तो Axis bank car loan EMI calculator डाल देना, गूगल पर आपको मिल जाएगा लिंक, लिंक पर चले जाना, वहाँ पर आप अपना अमाउंट, अपना परसेंटेज और टेन्योर डाल दो, आपकी EMI दिखकर आपको मिल जाएगी। हर एक बैंक का एक कैलकुलेटर आपको मिल जाएगा गूगल के ऊपर, उनकी खुद की साइट के ऊपर। अब बात करते हैं Pre-payment या foreclosure क्या होता है। तो देखो दोनों चीज़ें अलग है, बहुत सारे लोग इसको सेम समझते हैं, दोनों चीज़ें थोड़ी सी अलग हैं। Pre-payment का मतलब यह है कि आपने मान के चलिए लिया था दस लाख की गाड़ी ली थी, तीन लाख आपने खुद पटा दिया था, सात लाख का लोन ले लिया था, दो लाख रुपए पट चुके हैं पिछले एक दो साल में, अब बचा पाँच लाख रुपए है। तो आप क्या कर रहे हो, आपके पास दो लाख रुपए आए हैं कहीं से, तो आप वो दो लाख रुपए डालना चाहते हैं। तो आप ये जो दो लाख रुपए डाल करके अपना लोन अमाउंट कम करवा रहे हो, ये होता है Pre-payment. foreclosure का मतलब है कि आप पूरा लोन, पूरा पांच लाख रुपए दे करके खत्म करवा दे रहे हो। ये बहुत अच्छी चीज़ है। अब इसके भी अपने अपने फायदे नुकसान है। सबसे बड़ा नुकसान तो यह है कि बैंक आपके ऊपर चार्ज लगाता है, क्योंकि उसके तो, उसका तो इंटरेस्ट रेट कम हो गया ना, उस आपने इकट्ठा पैसा पटा दिया जितना भी लोन अमाउंट बचा हुआ था, तो इंटरेस्ट उनको कम मिल रहा है। लेकिन फ़ायदे इसके बहुत सारे हैं कि पहली बात, मंथली EMI के झंझट से आप निकल जाते हो। हर महीने आपको टेंशन नहीं लेनी है कि यार मेरे को EMI पटानी है या बैंक में अमाउंट रखना पड़ेगा, ये है वो है फलाना ढिमका जो भी है, आपको टेंशन से आप मुक्ति हो जाती है। और दूसरी चीज़ कि जिस दिन आप फोरक्लोज कराते हो और उसके बाद जिस दिन आप आरसी चेंज कराते हो, क्या प्रोसेस है मैं आपके बताता हूँ आगे, तब जिस दिन आपका लोन खत्म हो जाता है ना, तब फाइनली आपकी गाड़ी आपकी हो जाती है, आपके मालिकाना हक में हो जाती है। इससे पहले तक ये हाइपोथिकेशन में होती है। हाइपोथिकेशन एक ऐसा टर्म है, जब भी car loan आपको दिया जाता है बैंक के द्वारा, तो बैंक आपकी गाड़ी का मालिक होता है, आपको सिर्फ गाड़ी चलाने के लिए दी जाती है। यानी कि कह सकते हो कि आपकी गाड़ी बैंक के पास गिरवी होती है। अगर तभी तो अगर आप कभी EMI पटा नहीं पाते चार पाँच छः महीने, तो गाड़ी नीलाम कर सकता है बैंक, क्योंकि गाड़ी का मालिकाना हक बैंक के पास है, हाइपोथिकेशन है। और ये चीज़ आपके आरसी पर आपको मिलेगी, आरसी पर आपको हाइपोथिकेशन लिखा हुआ मिलेगा या फिर फाइनेंसर का नाम लिखा हुआ मिलेगा कि भाई फला बैंक ने फाइनेंस किया था। तो याद रखना, जब आप फोरक्लोज करवा रहे हो, जब आप खत्म करवा रहे हो या फिर आपका पूरा टेन्योर खत्म हो गया, आपने पूरा पटा दिया है पैसे, तब आपको बैंक से एक सर्टिफिकेट मिलता है कि आपका बैंक लोन खत्म हो चुका है। ये सर्टिफिकेट और अपना पुराना आरसी ले जाकर आप आरटीओ में जमा करते हैं। सौ दो सौ रुपये की एक, एक, एक फॉर्म भरना पड़ता है और सौ दो सौ रुपये की फीस आपको जमा करनी होती है। तो आपकी आरसी जमा होती है और फिर आपको न्यू आरसी इश्यू की जाती है, जिसके ऊपर हाइपोथिकेशन या फाइनेंसर कुछ नहीं लिखा होता है। तब ये फाइनल आरसी आपकी खुद की होती है, गाड़ी आपकी खुद की हो जाती है। और हाँ, बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कुछ फर्क नहीं पड़ता, अगर है भी तो क्या ही मतलब है, हमने तो पैसा पटा दिया है। बैंक से सर्टिफिकेट मिलने के बाद वो तीन महीने तक वैलिड रहेगा, उसके बाद आप आरसी नहीं करवा पाएंगे, फिर बैंक के चक्कर काटेंगे, पहला प्रॉब्लम। और दूसरा प्रॉब्लम है कि गाड़ी जब बेचने के लिए जाओगे तो क्योंकि गाड़ी के आरसी पर हाइपोथिकेशन या फिर फाइनेंसर लिखा हुआ है तो आप बेच नहीं सकते हो, क्योंकि गाड़ी आपकी ही नहीं है, भले आपने पैसे दे दिए पूरे, गाड़ी आपकी हो नहीं पाई है, तो बैंक को इन्वॉल्व होना पड़ेगा बीच में। तो यहाँ पर आपकी और परेशानी बढ़ेगी जब गाड़ी बेचने जाओगे। तो ये है foreclosure कराने या pre-payment का सीन कि भाई आप फोरक्लोज करा रहे हो या फिर पूरा टेन्योर खत्म होने के बाद लोन हो गया है, तो अपनी गाड़ी की आरसी से हाइपोथिकेशन हटा लेना और अपनी गाड़ी का मालिकाना हक पूरी तरीके से आप ले लेना। तो ये है दोस्तों बैंक लोन के बारे में सारी बातें। अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करना, मुझे ज़रूर बताना और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। कुछ और चीज़ें आपके मन में तो आप ज़रूर नीचे टाइप कर दीजिए, कुछ कंफ्यूजन है या फिर कुछ बात है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख देना ताकि मेरे व्यूअर्स को भी पता लग सके। धन्यवाद।